नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ये जो सफ़ेद रंग के कीड़े लग जाते हैं हमारे पौधे पर, सफ़ेद सफ़ेद रहते हैं। देखिए हमारी पत्तियों को भी सोख लेते हैं, तो पत्तियों की एनर्जी को सोख लेते हैं, पत्तियां टेढ़ी हो जाती हैं। तो ये क्या है, ये कीड़े क्या होते हैं और हमारे पौधे को नुकसान किस तरह से पहुंचाते हैं और हमें इससे जो है किस तरह से अपने पौधों को बचाना होता है। तो दोस्तों ये जो छोटे-छोटे जो दिख रहे हैं आपको सफ़ेद रंग के रुई जैसे होते हैं और इन पर जो है चींटियाँ भी घूमती रहती हैं। तो दोस्तों इनको हम बोलते हैं mellybug. और milibug जो है हमारे पौधों में जब लग जाते हैं तो उससे क्या होता है कि हमारे पौधों की ग्रोथ रुक जाती है। हमारे पौधों की जो एनर्जी होते हैं ना, उनको ये सोखते रहते हैं, उनको चूसते रहते हैं। और जो चींटियाँ होती हैं वो चींटियाँ क्या करती हैं कि इनके जो बच्चे होते हैं, इनके जो अंडे होते हैं, वो एक पौधे से दूसरे पौधे पर ले जाने का काम करती हैं। तो हमें इनसे बचाने के लिए बहुत ही कोई बड़ा काम नहीं करना होता और इनसे छुटकारा पाना बहुत ही आसान है। हमारे घर में ही रखा हुआ है, हमें अलग से कुछ इसमें करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये जो छोटे-छोटे सफ़ेद रंग के आप देखते हैं, इसको देख करके आप पहचान लीजिए, इस तरह के होते हैं, इनको mellybug कहा जाता है। देखिए इस तरह के होते हैं, mellybug कहते हैं इसको। और इनसे छुटकारा पाना बहुत ही आसान है। चलिए मैं बताता हूँ किस तरह से छुटकारा पाते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जो है एक आधा लीटर पानी ले लेना है और उसमें जो है हैंड वॉश मिला लीजिए, चाहे लिक्विड सोप कोई हो उसको आप मिला लीजिए। थोड़ा सा लिक्विड सोप देखिए मैंने यहाँ पर मिला लिया है, हैंड वॉश है, हैंड वॉश को मैंने इसमें मिला लिया है। मिलाने के बाद पानी को अच्छी तरह से जो है शेक करेंगे ताकि ये जो है आपके पानी में ठीक से मिल जाए। और उसके बाद जो है आप ये देख लीजिएगा पूरी तरह से मिल जाए, उसके बाद ही अप्लाई करिएगा तो उसका इम्पैक्ट जो है ज़्यादा अच्छा आएगा। तो सिंपली आपने इसको मिला लिया और उसके बाद जो है इन्फेक्टेड एरिया पे इसको जो है आ, स्प्रे करेंगे। देखिए किस तरह से करते हैं हम। देखिए ये है हमारे पर लगा हुआ है और इस पर हम देखिए हल्के से जो इसको स्प्रे कर रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए स्प्रे करते ही जो है ये देखिए सारे के सारे जो है नीचे गिरते जा रहे हैं। इससे क्या होगा, इनके ऊपर जो वाइट कलर का जो इनका फेदर जैसा है ना, वो इनका जो है गल जाता है और पौधे जो ये जो कीड़े होते हैं एक्सपोज हो जाते हैं और ख़त्म हो जाते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। देखिए आप सिंपली जहाँ जहाँ पर आपके पौधों में लगा हो उन जगहों पर आप इसको जो है स्प्रे करिए और दो बार स्प्रे करना है। एक बार पहले कर लीजिए तो लगभग सभी जो है ख़त्म हो जाएंगे और जो दोबारा आप करेंगे तो एक भी इसमें बचेगा नहीं। तो ये देखिए यहाँ पर भी देखिए कितना सारे लगे हुए हैं। अब मैं इस पर स्प्रे कर रहा हूँ, ये देखिए। और जो हमारा पूरा का पूरा पौधे का जो ऊपर का जो पार्ट था वो पूरा ढका हुआ था और इस समय जो है पूरी तरह से खुल गया है। इसी तरह से देखिए यहाँ पर भी हमारे लगा हुआ था, ये देखिए केवल हल्का हल्का स्प्रे करना है आपको। स्प्रे करते जाएंगे सारे के सारे इसमें से जो हैं आपके खत्म हो जाएंगे। दूसरा एक काम और कर सकते हैं, जो आपका गमला हो, गमले के चारों तरफ जो है आप लक्ष्मण रेखा से घेरा बना दीजिए, तो उससे जो आपके एक पौधे से दूसरे पौधे पर जाते हैं ये वो भी बच जाएगा, क्योंकि चींटियाँ लेकर के उसको इस पौधे से उस पौधे पर नहीं जा पाएंगे। तो बहुत ही आसान तरीका है। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।